शुरुआत करते हैं सबसे छोटे और सिंपल अमाइनो एसिड से, जो कि है ग्लाइसिन। ग्लाइसिन को रिप्रेजेंट करते हैं जी एल वाई और जी से। देखिए स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो स्ट्रक्चर में क्या होता है, C O O H N H three H, ये आपको सभी अमाइनो एसिड में देखने को मिलता है। ये जो स्ट्रक्चर होती है सेम रहेगी, बट जो फोर्थ ग्रुप होता है वो डिफरेंट होता है। जो फोर्थ ग्रुप होगा वो डिफरेंट होगा। लेकिन ग्लाइसिन की बात ये है कि ग्लाइसिन का जो फोर्थ ग्रुप होता है वो केवल हाइड्रोजन होता है, कोई भी आर चेन नहीं होती। तो ये स्ट्रक्चर है। प्रॉपर्टीज की अगर बात करें तो सिंपलेस्ट होता है, सबसे सिंपल है, सबसे छोटा है, स्मॉलेस्ट है, छोटे से स्ट्रक्चर है। लिखा है कि विदाउट are group, यहाँ पर कोई भी आर ग्रुप नहीं होता और ये एकायरल होता है, यानी कि ग्लाइसिन एक एकायरल अमाइनो एसिड है। देखिए एकायरल का मतलब होता है कि इस कार्बन के अगर चारों ग्रुप डिफरेंट ना हो तो उसको हम बोलते हैं एकायरल, और सभी अमाइनो एसिड में केवल ग्लाइसिन ही ऐसा है जो कि एकायरल होता है। मोस्ट फ्लेक्सिबल है क्योंकि आर चेन नहीं है, तो ये किसी भी तरीके से फ्लेक्सिबल हो सकता है, कैसे भी मोमेंट को शो कर सकता है। तो सभी अमाइनो एसिड में सबसे ज्यादा जो फ्लेक्सिबल होता है वो भी ग्लाइसिन ही होता है। हाइड्रोफोबिक होता है एंड नॉन पोलर होता है, कोई भी चार्ज नहीं है, आप देख सकते हैं, इसलिए ये नॉन पोलर है और हाइड्रोफोबिक है। तो हमने देख लिया है structure, naming, structure and properties. Next देखते हैं वो है एलेनिन। ग्लाइसिन के बाद हम पढ़ रहे हैं एलेनिन के बारे में। रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, ए एल ए एंड या फिर ए से। इन हम इन दो तरीके से उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। स्ट्रक्चर की अगर बात करें इसकी भी काफी इजी होती है। सी ओ एच तो रहेगा ही, एन एच थ्री भी रहेगा और एच भी रहेगा। ये जो फोर्थ होता है दोस्तों ये होता है सी एच थ्री। तो ये स्ट्रक्चर होती है एलेनिन की। स्मॉल है, छोटा सा स्ट्रक्चर है। आर जो ग्रुप है वो होता है सी एच थ्री, जिसको मिथाइल ग्रुप भी बोलते हैं, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि एलेनिन की जो आर ग्रुप होता है वो मिथाइल होता है। ये कायरल है क्योंकि इस कार्बन के जो चारों ग्रुप है वो डिफरेंट हैं, एक दूसरे से सिमिलर नहीं है, तो ये कायरल अमाइनो एसिड होगा। हाइड्रोफोबिक होगा एंड नॉन पोलर होगा। हमने देखा है एलेनिन के बारे में, अब देखते हैं वैलिन के बारे में, जो कि नेक्स्ट अमाइनो एसिड हम पढ़ रहे हैं। उसको रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों वी ए एल या फिर वी से। स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो ये तो सिमिलर रहेगा, सब में सेम है, लेकिन जो फोर्थ होता है वो होगा उसका C H, C H three and C H three. ये होता है आर ग्रुप ऑफ वैलिन, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर एक सी एच होता है, C H three and C H three. Properties की अगर बात करें ये भी स्मॉल है बट ब्रांच्ड है, आप देख सकते हैं यहाँ से ब्रांच शुरू हो चुकी है, तो इस अमाइनो एसिड को हम ब्रांच्ड बोलते हैं कि ये एक ब्रांच अमाइनो एसिड है।
नॉन पोलर होगा, हाइड्रोफोबिक होगा, सिमिलर है, कोई भी चार्ज नहीं है तो नॉन पोलर होगा एंड हाइड्रोफोबिक होगा। कायरल भी होगा क्योंकि चारों ग्रुप डिफरेंट है। और ये जो आर होता है इसको, ये जो आर है इसको बोलते हैं आइसोप्रोपाइल ग्रुप, यानी कि वेलिन का जो आर होता है वो आइसोप्रोपाइल होता है। तो हमने देख लिया है ग्लाइसिन, एलेनिन एंड वेलिन के बारे में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये है ल्यूसीन जो कि नेक्स्ट अमाइनो एसिड हमें पढ़ना है। उसको रिप्रेजेंट करते हैं हम एल ई यू या फिर एल से रिप्रेजेंट करेंगे। इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये सिमिलर है, ये सभी में सेम रहेगा। फोर्थ जो ग्रुप है वो डिफरेंट होगा और वो क्या होता है, ल्यूसीन के केस में C H two, C H, C H three and C H three. सबसे पहले आपको सी एच टू लिखना है, उसके बाद फिर आगे ब्रांच शुरू होगी सी एच और फिर उस पर भी दो अटैच होते हैं C H three and C H three. तो ये स्ट्रक्चर है ल्यूसीन की। प्रॉपर्टीज की बात करें तो नॉन पोलर होता है, हाइड्रोफोबिक होता है, ब्रांच होता है एंड कायरल होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं आइसोल्यूसिन जो कि नेक्स्ट अमाइनो एसिड हमें पढ़ना है और उसको रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों I L E या फिर आई से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो ये कॉमन है, सी ओ एच जो कि एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये अमाइन ग्रुप है, ये हाइड्रोजन है, ये होती है आर चेन ऑफ आइसोल्यूसिन। यहाँ एक कार्बन है, एच होगा, C H three, C H two and then C H three, और इसको हम ब्रांच बोलते हैं क्योंकि ये ब्रांच की फॉर्मेशन हुई है, नॉन पोलर है एंड हाइड्रोफोबिक है। लेकिन यहाँ पर आपको एक और पॉइंट नोट करना पड़ेगा जो सबसे ज्यादा जरूरी है, वो ये है कि आइसोल्यूसिन के पास दो कायरल सेंटर होते हैं, यानी कि एक ये कार्बन है जहां पर स्टार मार्क है, ये दो कायरल सेंटर हैं जो कि आइसोल्यूसिन के पास होते हैं। मतलब आप देखिए ये जो कार्बन है इसके पास चारों ग्रुप डिफरेंट है, एक ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, और इसको हम एक कंसिडर करेंगे क्योंकि ये आर चेन है, तो एक कायरल सेंटर ये होता है। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो कार्बन है इस पर भी चारों ग्रुप डिफरेंट होते हैं। देखिए एक हाइड्रोजन है, एक सी एच थ्री है, एक ये वाला ग्रुप है और एक ये ग्रुप है। तो आप देख सकते हैं चारों ग्रुप क्या है यहाँ पर इस कार्बन के लिए भी डिफरेंट है। तो हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे बोलते हैं कि आइसोल्यूसिन के पास दो कायरल सेंटर होते हैं। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है और आगे भी आ सकता है, तो आपको याद रखना है ये कि आइसोल्यूसिन के पास दो कायरल सेंटर होते हैं। नेक्स्ट है फिनाइल एलेनिन अमाइनो एसिड, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं पी एच ई या फिर एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रक्चर की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पर एसिड होगा, अमाइन ग्रुप होगा, हाइड्रोजन होगा और जो आर ग्रुप होता है वो सी एच टू और एक बेंजीन रिंग होती है, और इस आर ग्रुप को हम बोलते हैं मिथाइल बेंजीन, इसको हम बोलते हैं मिथाइल बेंजीन। प्रॉपर्टीज की अगर बात करते हैं तो ये एक एरोमेटिक अमाइनो एसिड है, क्योंकि इसके पास एक बेंजीन रिंग है तो उसको हम एरोमेटिक अमाइनो एसिड कहेंगे।
और ये नॉन पोलर होता है क्योंकि इसके पास कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, हाइड्रोफोबिक होता है और कायरल होता है। तो ये है फिनाइल एलेनिन के बारे में। नेक्स्ट है ट्रिप्टोफैन अमाइनो एसिड, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टी आर पी या फिर डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। और इसके जो आर ग्रुप होता है वो होता है दोस्तों सी एच टू, उससे अटैच होगा एक इंडोल ग्रुप, इसको हम बोलते हैं इंडोल ग्रुप, यानी कि ट्रिप्टोफैन का जो आर होता है उसको इंडोल ग्रुप के नाम से जाना जाता है। और ये कंप्लीट स्ट्रक्चर है ट्रिप्टोफैन की। अगर प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो कायरल है, एरोमेटिक अमाइनो एसिड है, नॉन पोलर है एंड हाइड्रोफोबिक है। तो ये है ट्रिप्टोफैन के बारे में। अगर नेक्स्ट बात करते हैं तो ये है टायरोसिन। टायरोसिन अमाइनो एसिड है जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टी why are या फिर वाई से भी रिप्रेजेंट करते हैं। और इसका जो आर ग्रुप होता है दोस्तों वो होता है फिनोल, यानी कि ट्रिप्टो टायरोसिन का जो आर ग्रुप है वो फिनोल होता है। सी एच टू अटैच होगा जिससे एक बेंजीन, जो बेंजीन अटैच होती है और उस बेंजीन से ओ एच लगा होता है, इसलिए इसको हम फिनोल बोलते हैं। अगर हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज की तो ये पोलर होता है, हाइड्रोफोबिक होता है। अब तक हमने सारे नॉन पोलर पढ़े हैं, लेकिन ये जो टायरोसिन है दोस्तों ये पोलर होता है क्योंकि यहाँ पर ये जो ओ एच अटैच है इसके पास पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है, और क्योंकि ये चार्ज है तो ये पोलर होगा और पोलर है तो हाइड्रोफिलिक होगा। कायरल होता है और एरोमेटिक अमाइनो एसिड होता है क्योंकि इसके पास भी बेंजीन है, इसके पास भी बेंजीन है और इसके पास भी बेंजीन है। तो जितने भी अमाइनो एसिड हमें पढ़ने हैं उनमें केवल तीन अमाइनो एसिड ऐसे हैं जो कि एरोमेटिक हैं, जो है phenyl alanine, tryptophan and tyrosine. इसलिए ये जो एरोमेटिक अमाइनो एसिड होते हैं दोस्तों उनके पास एक दो डिफरेंट अलग प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि फर्स्ट है एब्जॉर्बेंस और दूसरा है फ्लोरेसेंस। एब्जॉर्बेंस का मतलब है कि वो लाइट को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, बल्कि जो दूसरे होते हैं वो नहीं कर सकते। ऐसा इसलिए क्योंकि इनके पास पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो बेंजीन रिंग है उसमें पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए ये एब्जॉर्ब कर सकते हैं लाइट को। सेकंड प्रॉपर्टी है फ्लोरेसेंस, यानी कि जो लाइट उन्होंने एब्जॉर्ब किया है उसको वो वापस से इमिट भी कर सकते हैं, बाहर भी निकाल सकते हैं। तो ये दो प्रॉपर्टीज होती है एरोमेटिक अमाइनो एसिड के अंदर। अब हम जान लेते हैं कि ये जो एरोमेटिक अमाइनो एसिड हमने पढ़े हैं ये कौन सी नैनोमीटर की, मतलब कौन सी वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। तो देखिए जो ट्रिप्टोफैन है सबसे ज्यादा जो एब्जॉर्ब करता है वो ट्रिप्टोफैन करता है, और वो होगा 280 नैनोमीटर वेवलेंथ की लाइट को ये एब्जॉर्ब कर सकता है ट्रिप्टोफैन।
उसके बाद है टायरोसिन। टायरोसिन करता है 274 नैनोमीटर की लाइट को एब्जॉर्ब कर सकता है और फिनाइल एलेनिन 260 नैनोमीटर की लाइट को एब्जॉर्ब कर सकता है। और अगर इसे ग्राफ में दिखाना चाहे तो उसका ग्राफ कुछ ऐसा होता है। सबसे ऊपर जो पीक होगी वो ट्रिप्टोफैन की होती है, उसके बाद जो उससे लोअर होगी वो टायरोसिन की होगी और सबसे जो लोअर होती है वो फिनाइल एलेनिन की होती है, जिसको हम याद करने के लिए ऐसे ही बोल देते हैं कि वाइफ होता है, वाइफ, डब्ल्यू वाई एफ। तो जो एरोमेटिक अमाइनो एसिड होते हैं वो वाइफ होते हैं और उनका जो एरोमेटिक यानी कि जो एब्जॉर्बेंस है वो भी इस सीक्वेंस में होती है, डब्ल्यू फिर वाई फिर एफ, यानी कि वाइफ। तो ये तीनों अमाइनो एसिड होते हैं aromatic amino acids. Next amino acid है सिस्टीन, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं सी वाई एस या फिर सी से रिप्रेजेंट करते हैं। और उसके स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो उसका जो आर ग्रुप होता है वो C H two S H होता है, यानी कि सी एच टू होगा उससे अटैच होता है एस एच, और यहाँ एस एच पर पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है। और इस आर ग्रुप को एक स्पेसिफिक नेम दिया गया है जो कि होता है सल्फहाइड्राइल, यानी कि सिस्टीन के आर ग्रुप को हम सल्फहाइड्राइल बोलते हैं। और उसकी प्रॉपर्टीज की अगर बात करें तो ये एक सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड है और इसका जो आर ग्रुप होता है वो पोलर होता है। नेक्स्ट है हाइड्रोफिलिक, ये हाइड्रोफिलिक होता है। और सबसे जो अलग प्रॉपर्टी है वो ये है कि सिस्टीन जो अमाइनो एसिड है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड की फॉर्मेशन कर सकता है, क्योंकि इसके पास sulphur group, sulphur atom present होता है। लेकिन एक प्रोसेस है जिसका नाम है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन की हेल्प से ही वो डाइसल्फाइड बॉन्ड को फॉर्म करता है। नेक्स्ट है मिथ्योनिन। मिथ्योनिन को हम रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों एम ई टी मैट या फिर एम से रिप्रेजेंट करते हैं। ये इसकी स्ट्रक्चर की अगर बात करते हैं तो इसका आर ग्रुप ये होता है। ये सब तो कॉमन रहेंगे सभी के अंदर, लेकिन जो डिफरेंट है वो आर ग्रुप है और आर ग्रुप होता है C H two, C H two, S and C H three. तो ये भी एक ऐसा अमाइनो एसिड है जो कि सल्फर कंटेनिंग है। तो सारे अमाइनो एसिड में केवल दो ही ऐसे होते हैं जिनके पास सल्फर होता है, एक है हमारा सिस्टीन और एक है मिथ्योनिन। लेकिन इन दोनों में डिफरेंट ये है कि यहाँ पर सिस्टीन के पास फ्री होता है, सल्फर फ्री होता है, लेकिन मिथ्योनिन में सल्फर फ्री नहीं होता, उसके बाद भी सी एच थ्री अटैच होता है। इसी कारण से सिस्टीन तो डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्म कर लेता है क्योंकि ये फ्री है, लेकिन मिथ्योनिन क्या करता है, नो डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्म, ये डाइसल्फाइड बॉन्ड को फॉर्म नहीं कर सकता क्योंकि इसके पास ये सल्फर फ्री नहीं है। सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड है, ठीक है, नॉन पोलर भी होता है, हाइड्रोफोबिक होता है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं हमारे मिथ्योनिन की। नेक्स्ट है हमारा सेरीन, जो कि हमें पढ़ना है, उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एस ई आर या फिर एस से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो काफी इजी है, ये सब कॉमन होंगे। जो आर ग्रुप होता है वो होता है C H two ओ एच, यानी कि सी एच टू से अटैच होगा ओ एच। अगर प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो O H containing amino acid है क्योंकि इसके पास ओ एच ग्रुप है। पोलर है क्योंकि ओ पर पार्शियल नेगेटिव आता है, एच पर पार्शियल पॉजिटिव आता है, तो ये पोलर हो जाएगा। और अगर ये पोलर होगा तो हाइड्रोफिलिक भी होगा और अंडरगो फॉस्फोराइलेशन, ये एक यूनिक प्रॉपर्टी है जो आपको याद करनी होगी कि सेरीन क्या कर सकता है, फॉस्फोराइलेशन कर सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों थ्रियोनिन, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टी एच आर या फिर टी से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रक्चर की अगर बात करते हैं तो ये है आर ग्रुप ऑफ थ्रियोनिन, यानी कि सी है, कार्बन है, कार्बन से अटैच है hydrogen, C H three and O H. Properties की अगर बात करें तो O H containing amino acid है, सेरीन भी क्या था हमारा O H containing amino acid था, और थ्रियोनिन भी क्या है ओ एच यानी कि hydroxyl group containing amino acid है। पोलर होता है क्योंकि यहाँ पर पार्शियल नेगेटिव आएगा, यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव आएगा, तो ये पोलर हो जाएगा, हाइड्रोफिलिक भी होगा। ये भी क्या कर सकता है, फॉस्फोराइलेशन कर सकता है, जिसके पास भी ओ एच ग्रुप होगा वो फॉस्फोराइलेशन कर सकता है, जैसे कि यहाँ पर सेरीन ने किया था, थ्रियोनिन भी कर सकता है। एक और यूनिक प्रॉपर्टी होती है थ्रियोनिन की, वो दोस्तों ये है कि इसके पास दो कायरल सेंटर होते हैं। आपको याद हो आइसोल्यूसिन में भी हमने ये पढ़ा था कि दो सेंटर होते हैं, थ्रियोनिन के पास भी दो कायरल सेंटर होते हैं, जैसे कि हम देख सकते हैं फर्स्ट कार्बन ये होता है जहां पर ये अलग है, ये भी अलग है, ये भी अलग है और ये ग्रुप भी अलग है, तो चारों ग्रुप अगर डिफरेंट है तो ये कायरल हो जाएगा। लेकिन अगर आप गौर करते हैं तो यहाँ पर ये जो कार्बन है इसके पास भी चारों ग्रुप डिफरेंट है। देखिए कैसे, यहाँ पर ओ एच है, यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर सी एच थ्री है और यहाँ पर ये एक अलग ग्रुप है। तो इस तरीके से थ्रियोनिन के पास भी दो कायरल सेंटर होते हैं। और आपको याद रखना है कि सभी अमाइनो एसिड में केवल दो ही ऐसे हैं जिनके पास दो कायरल सेंटर होते हैं, एक है आइसोल्यूसिन और एक है थ्रियोनिन। नेक्स्ट देखते हैं एस्पेराजिन। नेक्स्ट अमाइनो एसिड है एस्पेराजिन, उसको रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों ए एस एन और एन से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो उसका आर ग्रुप ये होता है, ये सिमिलर होंगे सभी के अंदर। ये हमारा आर ग्रुप है एस्पेराजिन का, यानी कि सी एच टू है, इससे अटैच है कार्बन, फिर यहाँ पर ऑक्सीजन है और यहाँ पर एन एच टू होता है। तो अगर प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो उसका आर ग्रुप क्या है, एमाइड ग्रुप है, यानी कि asparagine is a amide containing amino acid. Hydrophilic है यहाँ पर क्योंकि पार्शियल नेगेटिव और पॉजिटिव आया है तो ये हाइड्रोफिलिक होगा, पोलर होगा और कायरल होगा। ये प्रॉपर्टीज हैं एस्पेराजिन की। नेक्स्ट है ग्लूटामिन।
उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं जी एल एन या फिर क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो ये होता है आर ग्रुप ऑफ ग्लूटामिन। देखिए C H two, C H two carbon, फिर ऑक्सीजन है, उससे अटैच है एन एच टू। यहाँ पर भी पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव आएगा, तो इसको भी हम क्या बोलते हैं, the amino acid that is containing amide group. ये जो ग्लूटामिन है इसके पास भी अमाइड ग्रुप होता है, पोलर हो जाएगा, हाइड्रोफिलिक हो जाएगा और कायरल होता है। तो दो अमाइनो एसिड ऐसे हैं जिनके पास अमाइड ग्रुप यहाँ पर गिवन है। थ्रीनिन ऐसा है जिसके पास OH गिवन है और सेरीन भी कैसा है जिसके पास OH प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट अमाइनो एसिड है एस्पेरेटिक एसिड, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ASP या फिर D से रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी स्ट्रक्चर की अगर बात करते हैं दोस्तों तो इसका आर ग्रुप होता है CH2 के साथ में अटैच है COO, जो कि एक एसिड ग्रुप होता है। इसलिए हम एस्पेरेटिक एसिड को एसिडिक अमाइनो एसिड बोलते हैं, क्योंकि इसका जो आर ग्रुप होता है वहां पर एक एसिड ग्रुप प्रेजेंट है और ये कंटेन करता है बीटा सी ओ ओ एच। इसका मतलब है कि देखिए ये अल्फा कार्बन है और ये बीटा कार्बन है और इस बीटा कार्बन के पास एक एसिडिक ग्रुप प्रेजेंट होता है that is C O O H, इसलिए हम उसको बोलते हैं कि कंटेन करता है beta C O O H group. ये पोलर है, हाइड्रोफिलिक है और कायरल अमाइनो एसिड है। नेक्स्ट है ग्लूटामिक एसिड, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं जी एल यू और ई से भी रिप्रेजेंट करते हैं। उसके स्ट्रक्चर की बात करें तो बिल्कुल सिमिलर होती है टू the aspartic acid, बस एक डिफरेंस होता है कि यहाँ पर एक सी एच टू को एक्स्ट्रा ऐड किया गया है। देखिए यहाँ पर केवल एक सी एच टू था, लेकिन यहाँ पर एक सी एच टू, फिर सी एच टू और फिर सी ओ ओ है, जो कि इससे थोड़ा सा डिफरेंट है। इसको भी हम एसिडिक अमाइनो एसिड बोलते हैं क्योंकि इसका आर ग्रुप में एक एसिडिक ग्रुप होता है। ये एक gamma C O O H containing amino acid है, क्योंकि ये सी अल्फा है, ये बीटा है और ये गामा है और गामा से अटैच है सी ओ ओ, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं कि glutamic acid is contain gamma C O O H group. Polar है, हाइड्रोफिलिक है और कायरल अमाइनो एसिड है। नेक्स्ट है लाइसिन। लाइसिन को हम रिप्रेजेंट करते हैं एल वाई एस या फिर के से रिप्रेजेंट करते हैं। उसकी स्ट्रक्चर थोड़ी सी बड़ी होती है, आप देख सकते हैं ये होता है R group of lysine. C H two, C H two, C H two, C H two, उससे अटैच है फिर एन एच थ्री पॉजिटिव, और इसका एक स्पेसिफिक नेम है जिसको बोलते हैं ब्यूटाइल अमाइनो ग्रुप, यानी कि लाइसिन का जो आर ग्रुप है उसका नाम होता है ब्यूटाइल अमाइनो ग्रुप। ये भी क्या होता है, पोलर होता है, कायरल होता है और हाइड्रोफिलिक होता है। और उसका एक और नाम होता है दोस्तों अल्फा एप्सिलॉन अमाइनो एसिड। इसका मतलब है कि यहाँ पर ये जो कार्बन अल्फा है उस पर भी एन एच थ्री प्रेजेंट है और जो एप्सिलॉन कार्बन है यानी कि ये अल्फा है, ये बीटा है, ये गामा है, ये डेल्टा है और ये एप्सिलॉन है, और इस एप्सिलॉन से अटैच है एन एच थ्री पॉजिटिव, तो इसलिए इसको हम अल्फा एप्सिलॉन अमाइनो एसिड भी बोलते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों आर्जिनिन। नेक्स्ट अमाइनो एसिड है आर्जिनिन, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ए आर जी या फिर आर से भी रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी है, आर ग्रुप ये होता है, C H two, C H two, C H two, फिर एन एच है, फिर सी है, उससे अटैच है एन एच टू और एन एच टू पॉजिटिव। और ये जो आर ग्रुप है इसका भी एक स्पेसिफिक नेम है जो होता है ग्वेनिडिनो ग्रुप। और ये एक पोलर अमाइनो एसिड है, हाइड्रोफिलिक है, कायरल है और बेसिक अमाइनो एसिड है, क्योंकि यहाँ पर एन एच टू जो होता है ग्रुप वो बेसिक होता है, तो इसलिए इसको हम बेसिक अमाइनो एसिड बोलते हैं। और लाइसिन को भी हम बेसिक अमाइनो एसिड बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर N H three positive present होता है। नेक्स्ट अमाइनो एसिड है दोस्तों हिस्टिडिन, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एच आई एस हिस या फिर एच से भी रिप्रेजेंट करते हैं। उसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका आर ग्रुप ये होता है, सी एच टू है जिससे अटैच है इमिडाजोल ग्रुप, और इस कंप्लीट को इस कंप्लीट को हम बोलते हैं इमिडाजोल ग्रुप, यानी कि हिस्टिडिन के पास होता है इमिडाजोल ग्रुप। ये भी एक पोलर है, हाइड्रोफिलिक है और कायरल अमाइनो एसिड है। तो नेक्स्ट अमाइनो एसिड है प्रोलिन, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं पी आर ओ या फिर पी से भी रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी जो स्ट्रक्चर है थोड़ी सी हटके है बाकी अमाइनो एसिड से। देखिए कैसे, यहाँ पर कार्बन है जिससे हाइड्रोजन अटैच है, सी ओ ओ एच अटैच है और एन एच अटैच है। हमने सब में देखा है कि एन एच थ्री अटैच होता है, लेकिन यहाँ पर अलग क्या है, देखो सी एच टू अटैच है पहले कार्बन से, फिर सी एच टू है, फिर सी एच टू है, और ये जो आर चेन है ये वापस से एक साइकिल स्ट्रक्चर को बनाकर जो मेन चेन का एन एच होता है उससे अटैच कर जाती है। तो इस तरीके से ये एक साइक्लिक स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर लेता है। हमने सभी में देखा है कि जो आर चेन है वो डिफरेंट होती है, बट यहाँ प्रोलिन के केस में जो आर चेन होती है वो फिर से आकर एन एच थ्री से बाइंड कर जाती है और एक साइक्लिक स्ट्रक्चर को फॉर्म कर देती है। तो प्रॉपर्टीज की अगर बात करते हैं, ये एक साइक्लिक अमाइनो एसिड है, कायरल भी है, नॉन पोलर है, हाइड्रोफिलिक है, हाइड्रो हाइड्रोफोबिक है और मोस्ट रिजिड अमाइनो एसिड है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये एक साइक्लिक स्ट्रक्चर है, सभी के सभी जुड़े हुए होते हैं आपस में, तो ये मूव नहीं कर पाते, इसीलिए proline is one of the most rigid amino acid in all the amino acids. तो ये है प्रोलिन के बारे में। नेक्स्ट है दोस्तों सेलिनोसिस्टीन अमाइनो एसिड। ये जो सेलिनोसिस्टीन है और पायरोलाइसिन है, ये ऐसे अमाइनो एसिड है जो कि अभी हाल फिलहाल ही अटैच हुए हैं हमारे स्टैंडर्ड अमाइनो एसिड में। पहले 20 थे बट अब 22 हो चुके हैं, जिसमें से एक है सेलेनोसिस्टीन। उसकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होती है, उसका जो ग्रुप है वो C H two selenium group से हाइड्रोजन अटैच होता है। तो ये स्ट्रक्चर हो जाएगी सेलेनोसिस्टीन की। पायरोलाइसिन की अगर बात करते हैं तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं पी वाई आर से।
और इसकी जो स्ट्रक्चर होती है दोस्तों, ये होगा कॉमन स्ट्रक्चर जो सभी के अंदर हमने पढ़ा है। फिर सी एच टू होता है फोर टाइम, यानी कि C H two, C H two, C H two, फिर सी एच टू, और फिर उससे अटैच होता है एन एच ग्रुप, और फिर उस एन एच से अटैच होता है कार्बन विद ऑक्सीजन, और एक साइक्लिक स्ट्रक्चर होती है जहां पर सी एच थ्री अटैच होता है। तो ये स्ट्रक्चर है पायरोलाइसिन की। सभी अमाइनो एसिड्स के बारे में हम देख चुके हैं, उनका नेमिंग, स्ट्रक्चर एंड प्रॉपर्टीज। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर से करना। Thank you.